बिहार में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए कई नई योजनाओं की शुरुआत की जा रही है। इसी कड़ी में पटना में एक बड़ा थोक मछली बाजार बनाने की बात कही जा रही है। बता दें कि प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा विकास योजना के तहत बाजार के निर्माण पर खर्च की राशि नेशनल फिशरी डेवलपमेंट बोर्ड के माध्यम से की जाएगी। एक एकड़ की जमीन पर मछली बाजार विकसित करने पर सात करोड़ रुपए खर्च होंगे। मछली बाजार बनाने को लेकर एनडीडीबी के अधिकारियों ने निरीक्षण किया है। यह एम्स के पास बनाया जाएगा। इस निरीक्षण के बाद अधिकारियों ने कहा कि चार एकड़ जमीन की उपलब्धता हो तो 50 करोड़ की लागत से एक बड़ा थोक मछली बाजार का निर्माण किया जा सकता है। मछली बाजार में सुविधाओं को लेकर बताया जा रहा है कि व्यापारियों और ट्रक चालकों आदि के लिए विश्राम गृह भी होगा। मछली और सुरक्षित रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज भी होंगे। बर्फ और पानी की पर्याप्त सुविधा होगी। वहाँ वहाँ तक पहुँचने के लिए सड़क परिसर में पर्याप्त कमरा और अन्य आवश्यक सुविधाएँ भी रहेगी। साथ ही साथ यह भी बताया गया है कि भागलपुर, मुजफ्फरपुर, गया, दरभंगा, मुंगेर सहित नौ प्रमंडलीय मुख्यालयों में दो दो करोड़ की लागत से होलसेल मार्केट बनाया जाएगा। मत्स्य विभाग प्रदेश में पंचायत से लेकर प्रखंड तक मछली बाजार बनाने पर विचार कर रही है। बिहार में मछली बाजार को लेकर बताया जा रहा है कि उनतीस जिलों में पंचानवे पंचानवे लाख की लागत से रिटेल मार्केट बनाया जाएगा। इस बाजार में रिटेल में मछली बेचने वालों को आवंटित किया जाएगा। साथ ही साथ मछली के चोइयाँ सुखाने की भी सुविधा होगी ताकि इसे बाहर भेजा जा सके और इससे मछली पालकों को कमाई हो सके। साथ ही साथ मछली खाने वालों को भी स्थानीय तालाब की ताज़ी मछली मिल जाएगी। बताया जा रहा है कि पहले चरण में सभी प्रखंड मुख्यालय स्तर पर मछली का होलसेल मार्केट खोला जाएगा। बाकी बचे हुए उनतीस जिलों में मुख्यालय में रिटेल मार्केट खोला जाएगा। इसके बाद पंचायत और प्रमंडल मुख्यालय में मछली का बाजार खोला जाएगा। बिहार में अगर हम मछली उत्पादन के वर्तमान स्थिति को देख लें तो साल 2020-2021 में मछली का उत्पादन छः दशमलव आठ तीन लाख टन हुआ है। वहीं साल 2019-2020 की तुलना में बयालीस हज़ार टन अधिक है। बता दें कि प्रदेश में सालाना 8 लाख टन मछली का खपत है, यानी कि अभी भी बिहार में एक दशमलव एक सात लाख टन मछली बाहर से आता है। ऐसे में अब बिहार सरकार यह चाह रही है कि बिहार मछली के मामले में आत्मनिर्भर बने। इधर मछली उत्पादन को लेकर बोलते हुए पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी ने कहा कि पटना के फुलवारी शरीफ में बड़ा थोक मछली बाजार बनाया जाना है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय मत्स्य संपदा विकास योजना के तहत मछली बाजार निर्माण के लिए राशि केंद्र देगी। राज्य में पंचायत से लेकर प्रमंडल तक मछली मार्केट बनाया जाना है। 2021-2022 में पचासी करोड़ की राशि का प्रावधान किया जा रहा है। एक तरह से कह लें कि बिहार जो है अब मछली के मामले में आत्मनिर्भर होगा। साथ ही साथ मछली के उत्पादन के मामले में भी यह देश के उन राज्यों की लिस्ट में आएगा जो कि मछली का निर्यात कर सके, क्योंकि मछली के उत्पादन को लेकर बिहार सरकार एक्टिव है। अब हम गाँव में भी तालाब देख सकते हैं और वहाँ मछली के उत्पादन को भी देख सकते हैं। बिहार और बिहार से जुड़े हुए और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।